हेलो दोस्तों, मैं प्रशांत आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल Equity2Commodity में स्वागत करता हूं। तो यहाँ पे आपको स्क्रीन पे एक मोस्ट पॉपुलर इंडिकेटर देखने को मिल रहा होगा। बहुत सारे लोगों ने इंडिकेटर का नेम गेस कर लिया होगा, नहीं किया तो मैं आपको बता देता हूँ, ये इंडिकेटर है आपका SUPERTREND, और ये इंडिकेटर काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर था। क्यों? क्योंकि आपका काफ़ी सिंपल तरीके से बाय और सेल सिग्नल प्रोवाइड करता था, जिससे जो स्टॉक मार्केट में बिगनर्स भी थे, नए भी एंट्री कर रहे थे, उनको भी पता चल रहा था कि कहाँ पे हमें बाय करना और कहाँ पे हमें सेल करना। लेकिन अब मैक्सिमम लोग इसका इस्तेमाल करना बंद कर दिए। क्यों बंद कर दिए? क्योंकि ये हमें प्रॉफिट तो देता था, लेकिन जितना प्रॉफिट देता था उससे ज़्यादा हमें ये लॉस प्रोवाइड करता था। अब ऐसा क्यों है, मैं आपको रियल लाइफ एग्जांपल बताने जा रहा हूँ। यहीं पे देख लीजिए, सेम स्क्रीन पे ये कितना बाय सेल सिग्नल दिया, उसी से आपको इसके एक्यूरेसी का आइडिया मिल जाएगा। तो देखिए, एक बाय आपको यहाँ पे दिया जिसमें हमें लॉस हो रहा, दूसरा सेल यहाँ पे दिया, ये भी हमें लॉस दिया है, तीसरा बाय यहाँ पे दिया, यहाँ पे भी हमें लॉस हुआ है, चौथा सेल यहाँ पे दिया, ये भी हमें लॉस दिया। यानी पूरा का पूरा लॉस वाला ट्रेड है, जो लॉस वाला उसको हम एल से डिनोट कर देते हैं। ये एक ट्रेड है जो कि हमें प्रॉफिट में दिया, जिसको हम पी से डिनोट कर देते हैं। फिर ये ट्रेड है, ये भी हमें प्रॉफिट दिया, इसको हम पी से डिनोट कर देते हैं। फिर ये ट्रेड है, ये हमें लॉस दिया है। फिर यहाँ पे एक ट्रेड है, ये हमें प्रॉफिट दिया है। तो ओवरऑल यहाँ पे देख सकते हैं फोर इधर, फाइव इधर और थ्री इधर, एट ट्रेड ओवरऑल हमें देखने को मिला है। और एट में से जो फाइव ट्रेड है वो हमारा क्या है, लॉस वाला ट्रेड है। सिर्फ तीन ट्रेड ने यहाँ पे हमें प्रॉफिट बना के दिया है। अब अगर आठ ट्रेड लेते हो, आठ ट्रेड में से आपका पांच ट्रेड लॉस हो जाए तो ओवरऑल क्या होगा, ओवरऑल आपका लॉस ही होगा। तो जो इंडिकेटर हमें लॉस दे रहा है, क्या उस इंडिकेटर को हम यूज करेंगे? नहीं यूज करेंगे। इसलिए लोग धीरे-धीरे इसका इस्तेमाल करना बंद कर दिए हैं। लेकिन इस इंडिकेटर की खासियत क्या है कि आपको सिंपल तरीके में आसान भाषा में बताता है कि कहाँ पे बाई करना, कहाँ पे सेल करना। अब अगर हम इसी इंडिकेटर में एक काम करें, ये जो लॉस वाला पार्ट है फाइव, इसी लॉस को अगर हम घटा के एक या फिर दो पे ले आते हैं, ठीक है, तो तीन हमारा यहाँ पे प्रॉफिट रहेगा। तो क्या रहेगा ओवरऑल, यहाँ पे हम प्रॉफिट में जाएंगे कि नहीं जाएंगे? बिल्कुल ओवरऑल प्रॉफिट में जाएंगे। तो आज के इस वीडियो में हम यही के ऊपर डिस्कस करेंगे कि जो SUPERTREND आपको फेक या फिर फॉल्स सिग्नल प्रोवाइड करता है, उस फॉल्स सिग्नल को हम कैसे रिमूव कर सकते हैं, कैसे हम उसको अवॉइड कर सकते हैं, जिससे हमारे ट्रेड का एक्यूरेसी लेवल मिल सके। तो अगर आप भी SUPERTREND indicator का यूज करना चाहते हैं विथ हाई एक्यूरेसी, तो आप इस वीडियो में लास्ट तक बने रहिए। और अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके हमें मोटिवेट जरूर कीजिएगा। और पहली बार वीडियो देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा, क्योंकि हम इस तरह के और इन्फॉर्मेटिव कॉन्टेंट आपके लिए रेगुलर बेसिस पे लाते रहेंगे। अब ये जो इंडिकेटर है, इसके फेक सिग्नल या फॉल्स सिग्नल को रिमूव करने से ये नहीं बोल रहा हूँ कि इसका एक्यूरेसी लेवल आपका 100% हो जाएगा। जहां पे इसका एक्यूरेसी लेवल आपका 30 टू 40% है, वहां पे इसका एक्यूरेसी लेवल बढ़ के आपका 70% टू 75% हो जाएगा, जिससे आप ओवरऑल प्रॉफिट में रहेंगे अगर आप इसको सही तरीके से इस्तेमाल करेंगे तो। तो अब हम इसके फेक सिग्नल या फॉल्स सिग्नल को हम कैसे रिमूव करेंगे, उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, उसके लिए यहाँ पे हमें कुछ मॉडिफिकेशंस करने होंगे और ये मॉडिफिकेशंस आपको ध्यान से समझना है। अगर आप नए हैं तो थोड़ा ध्यान से वीडियो को देखिए, एक बार में समझ नहीं आता है तो दूसरी बार वीडियो को जरूर देखिएगा। अगर आपको फिर भी समझ में नहीं आता है तो कमेंट करके जरूर बताइएगा और हम इसके ऊपर एक और वीडियो बना के आपको वो डाउट क्लियर करने की कोशिश करेंगे। अब यहाँ पे क्या है कि SUPERTREND ने हमें क्या 8 सिग्नल्स प्रोवाइड किए थे। अब इस 8 सिग्नल्स में से कहाँ पे हमें बाई करना है, कहाँ पे हमें सेल करना है, ये हमें पता करना होगा। जहाँ पे भी SUPERTREND बोलेगा बाई करने को या सेल करने को, वहाँ पे तो हम सेल नहीं करेंगे। अगर वहाँ पे हम सेल करते हैं तो हमारा क्या होगा, ओवरऑल हम लॉस में ही जाएंगे। तो हमें ये पता करना होगा कि कहाँ पे हमें बाई करना है, कहाँ पे हमें सेल करना है। अब ये पता करने का सबसे बेहतर तरीका क्या है कि अगर आपको बाई करना है तो जहाँ पे बायर्स अगर स्ट्रांग दिखेंगे इस पर्टिकुलर टाइम अगर आप बाई करते हो तो क्या वो ट्रेड आपको प्रॉफिट बना के देगा कि नहीं देगा? ऑब्वियस सी बात है कि वो ट्रेड हमें प्रॉफिट बना के देगा जहां पे बायर्स स्ट्रांग होंगे अगर हम बाई करते हैं तो। वहीं अगर जहां पे आपके सेलर्स स्ट्रांग होंगे उस पर्टिकुलर टाइम पे अगर आप सेल करते हो तो क्या वो ट्रेड हमें प्रॉफिट बना के देगा कि नहीं देगा? बिल्कुल वो ट्रेड हमें प्रॉफिट बना के देगा। तो SUPERTREND जब भी हमें बाय या सेल करने को बोले, हमें चेक करना है कि उस पर्टिकुलर टाइम क्या बायर्स या फिर सेलर्स स्ट्रांग है। अगर SUPERTREND ने हमें बाय करने को बोला, उस पर्टिकुलर टाइम बायर्स भी स्ट्रांग है, तो हम क्या करेंगे, बाय करेंगे। अगर SUPERTREND ने हमें बाय करने को बोला लेकिन उस पर्टिकुलर टाइम बायर्स स्ट्रांग नहीं है, बायर्स के पास स्ट्रेंथ नहीं है, तो हम क्या करेंगे, हम ट्रेड नहीं करेंगे, वो ट्रेड हमें लॉस दे सकता है। तो इस तरीके से उसके फेक या फॉल्स सिग्नल को हम हटाएंगे। वैसे ही जहां पे आपके सेलर्स स्ट्रांग रहेंगे उस पर्टिकुलर टाइम अगर SUPERTREND सेल सिग्नल देगा तो हम सेल करेंगे, अदरवाइज हम सेल नहीं करेंगे। लेकिन अब मेन प्रॉब्लम आता कहाँ पे, मेन प्रॉब्लम आता है कि हमें पता कैसे चलेगा कि बायर्स कहाँ पे स्ट्रांग है और सेलर्स कहाँ पे स्ट्रांग है। कहने में तो आसान है कि जहाँ पे बायर्स स्ट्रांग है बाय कर लो, जहाँ पे सेलर्स स्ट्रांग है सेल कर लो, लेकिन जब आप रियल लाइफ मार्केट में जाओगे तो आपको कुछ आइडिया ही नहीं मिलेगा कि बायर्स स्ट्रांग कहाँ पे, सेलर्स स्ट्रांग कहाँ पे हैं। तो यही रियल लाइफ जो ट्रेडिंग एक्सपीरियंस होता है, जो ट्रेडिंग प्रॉब्लम होता है, हम उसको सॉल्व करने की कोशिश करते हैं और उसी के लिए हम मल्टीपल एग्जाम्पल आते हैं जो कि आपको रियल लाइफ मार्केट में हेल्प करता है। और अगर आपको कुछ भी डाउट या प्रॉब्लम हो तो मैं बताता हूं कि आप कमेंट में हमें बताइए और हम उसका आंसर करने की कोशिश जरूर करेंगे। तो अब ये फाइंड करने के लिए हमें क्या फाइंड करना होगा, हम यहाँ पे कुछ इंडिकेटर की मदद लेंगे।
जिसके बेसिस पे हम ये फाइंड कर सकते हैं कि कहाँ पे बायर्स स्ट्रांग है और कहाँ पे सेलर्स स्ट्रांग है। अगर ये फाइंड करना है तो सबसे बेहतर उसका तरीका क्या है कि आप फाइंड करो कि सपोर्ट एंड रेसिस्टेंस कहाँ पे है। अब देखिए धीरे धीरे मैं आपको सारा कुछ सिंपल बताने जा रहा हूँ, एक आपको रोड मैप बता रहा हूँ, फिर इस रोड मैप पे चलना कैसे है वो मैं आपको बता रहा हूँ। जैसे क्रिकेट मैच स्टार्ट होने से पहले पिच का मुआयना किया जाता है, पिच को लोग देखते हैं, उसके हिसाब से सारा कुछ प्लेयर डिसाइड होता है कि कौन सा प्लेयर खेलेगा कौन सा प्लेयर नहीं खेलेगा, टीम सिलेक्शन होता है। अब टीम सिलेक्शन के बाद जब हम मैदान पे उतरते हैं तो जो भी हमने स्ट्रेटजी बनाया उस स्ट्रेटजी का इंप्लीमेंटेशन करते हैं। लेकिन मैच शुरू होने से पहले भी हमारा स्ट्रेटजी रहता है, तो वही ट्रेड लेने से पहले भी यहाँ पे हमारा सारा स्ट्रेटजी है और यही स्ट्रेटजी को आपको समझने की जरूरत है। तो सपोर्ट और रेजिस्टेंस दो फाइंड करना। सपोर्ट करे भी कौन स्ट्रांग रहते हैं, आपको पता है कि यहाँ पे जो बायर्स हैं वो स्ट्रांग रहते हैं और रेजिस्टेंस करीब कौन स्ट्रांग रहते हैं, जो सेलर्स रहते हैं वो स्ट्रांग रहते हैं। तो अब यहाँ पे हमें आइडिया मिल गया कि हमें यहाँ पे करना क्या है, सपोर्ट एंड रेसिस्टेंस फाइंड करना। अब सपोर्ट रेजिस्टेंस फाइंड करने के लिए मल्टीपल इंडिकेटर ट्रेंड लाइन आप यूज कर लो, आप फिबोनाची रिट्रेसमेंट यूज कर लो, पाइवट पॉइंट यूज कर लो, या फिर और भी जो इंडिकेटर आपके लिए सूटेबल है उस इंडिकेटर का इस्तेमाल आप कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पे हम कौन सा इंडिकेटर इस्तेमाल करेंगे वो मैं आपको आगे बताता हूँ। चलिए अब हम सारे प्रोसेस को एक एक करके समझते हैं। अब यहाँ पे हमें क्या-क्या चेंजेस करने हैं वो आपको समझना। सबसे पहले हमें नॉर्मल कैंडल्स के जगह पे क्या करना है, हमें हिकानेसी कैंडल्स यूज करना। तो नॉर्मल कैंडल की जगह पे हमने क्या यूज कर दिया, यहाँ पे हमने हिकानेसी कैंडल यूज कर लिया। ठीक है, पहला चेंजेस ये करना है कि कैंडल्स में आपको मॉडिफिकेशन करना है, कैंडल्स में आपको चेंज करना है, हिकानेसी कैंडल्स आपको यूज करना है। क्लियर है। दूसरा मॉडिफिकेशंस क्या करना है कि यहाँ पे हमें एक इंडिकेटर और यूज करना जिसका नाम है पाइवट पॉइंट। आप देख सकते हैं एक और इंडिकेटर आपको यहाँ पे ऐड होता हुआ दिख गया, ये हो गया आपका पाइवट पॉइंट। अब पाइवट पॉइंट क्या काम करता है, जो कि मैंने आपको बताया था, हमें क्या फाइंड करना है, सपोर्ट एंड रेसिस्टेंस। तो पाइवट पॉइंट यहाँ पे हमें क्लियरली सपोर्ट रेसिस्टेंस बताता है और इसमें खासियत यह है कि आपको ये पांच सपोर्ट लेवल और पांच रेसिस्टेंस लेवल बताता है और इसका support resistance level daily change होता है। जैसे इस पर्टिकुलर डे ये सपोर्ट लेवल है, ये सपोर्ट लेवल है, ये रेजिस्टेंस, ये रेजिस्टेंस है। उससे पहले बात करें तो यहाँ पे रेजिस्टेंस लेवल है, यहाँ पे सपोर्ट लेवल है, ऐसे ही आपका मल्टीपल चेंज होता है। तो बस यही चेंजेस करने हैं, बाकी अब हमारा सारा कुछ रेडी है। अब हमें क्या करना, मैदान पे जाके अपना स्ट्रेटजी फॉलो करना, जो भी हमने स्ट्रेटजी बनाया उसके बेसिस पे काम करना है। अब यहाँ पे देखिए हमने सेम पीरियड का लिया है, आप देख सकते हैं ट्वेल्थ से लेके आपका फोर्टीन ऑफ जुलाई का टाइम पीरियड आप प्रीवियस कैंडल वाले से मिला सकते हैं। अब इसी टाइम पीरियड में वहां पे क्या मिल रहे थे, हमें एट ट्रेड मिल रहे थे, पांच लॉस वाले और थ्री प्रॉफिट वाले। अब यहाँ पे देखिए हमें कितना ट्रेड मिलता है। सबसे पहले ये ट्रेड दूसरा ट्रेड यहाँ पे हमें मिल रहा है, तीसरा ट्रेड यहाँ पे हमें मिल रहा है, फोर्थ ट्रेड यहाँ पे हमें मिल रहा है और फिफ्थ ट्रेड हमें यहाँ पे मिल रहा है। यानी नंबर ऑफ ट्रेड ऑटोमेटिकली कम हो गए और नंबर ऑफ ट्रेड कम हुए, दैट मीन्स टू आपका ब्रोकरेज पार्ट भी कम हो गया। यानी ओवरऑल हमें कुछ ना कुछ प्रॉफिट बना के पहले ही दे दिया। तो आठ ट्रेड से यहाँ पे टोटल नंबर ऑफ ट्रेड कितने हो गए, फाइव। अब फाइव में से लॉस वाले कौन कौन से ट्रेड है? फॉर एग्जाम्पल ये ट्रेड, ये ट्रेड हमें लॉस दे रहा है, ये ये प्रॉफिट दे रहा है और ये ट्रेड भी सपोज एट लॉस दे रहा है। तो अगर हम नेक्स्ट आई से देखें तो यहाँ पे हमें थ्री ट्रेड लॉस दे रहा और दो ट्रेड यहाँ पे हमें प्रॉफिट दे रहा है। अब हमने क्या बोला था कि इसके फेक सिग्नल को हम फिल्टर करेंगे, हम आइडेंटिफाई करेंगे। अगर हम इसके फेक सिग्नल या फिर फॉल्स सिग्नल को फिल्टर करते हैं तो ये वाला लॉस तो हमारा रहेगा, ये वाला लॉस हमारा खत्म हो जाएगा, यहाँ पे हमें लॉस नहीं मिलेगा। ये दो तो हमें प्रॉफिट ही दे रहा है और यहाँ पे हम कॉस्ट टू कॉस्ट में रहेंगे, ना ही हमें लॉस होगा ना ही हमें प्रॉफिट होगा। तो दैट मीन्स टू अब हमारा फाइनल रिजल्ट क्या आ रहा है और ये रिजल्ट कैसे आ रहा, क्यों आ रहा, सारा कुछ मैं एक्सप्लेन करूंगा। पहले मैं आपको रिजल्ट बता देता हूं। ओवरऑल ट्रेड यहाँ पे हमारा बनेगा चार, चार में से हमें यहाँ पे दो ट्रेड, एक ट्रेड हमें यहाँ पे लॉस देगा और दो ट्रेड यहाँ पे हमें प्रॉफिट देगा और एक ट्रेड में हमें ना ही लॉस होगा ना ही प्रॉफिट होगा। तो इस तरीके से हम ओवरऑल प्रॉफिट में रहेंगे कि नहीं रहेंगे। यहाँ पे अगर आप देखोगे तो इसके बाद ओवरऑल हम क्या रहेंगे, प्रॉफिट में रहेंगे, ऑब्वियस सी बात है। तो ऐसे ही हमें काम करना, देख सकते हैं यहाँ पे हमारा फाइव लॉस टू थ्री प्रॉफिट को हमने क्या कर दिया, दो प्रॉफिट एक लॉस, यानी यहाँ पे हमारा एक्यूरेसी लेवल ऑटोमेटिकली इंक्रीज हो गया और नंबर ऑफ ट्रेड्स भी यहाँ पे हमारा कम गया। तो ये हम तभी कर सकते हैं जब हमें ये सारे मॉडिफिकेशंस करके कब बाई करना कब सेल करना ये हमें पता होना चाहिए। तो चलिए अब हम देखते हैं कि अब हमें मैच कैसे खेलना, यानी कब हमें बाई करना कब हमें सेल करना, ये हमें सीखने की ज़रूरत है। तो सबसे पहले मैंने क्या बताया कि आपको सपोर्ट या रेजिस्टेंस करीब काम करना। फॉर एग्जांपल ये लाइन सपोर्ट का है, सपोर्ट के करीब अगर हमें सुपर ट्रेंड बाई सिग्नल देता है तो हम क्या करेंगे, हम यहाँ पे बाई साइड की तरफ चले जाएंगे। ठीक है, पहला कंडीशन ये है। दूसरा, अगर कोई रेसिस्टेंस लेवल है, प्राइस उस रेसिस्टेंस को ब्रेक करके ऊपर निकला है और उसी कैंडल पे SUPER-TREND अगर हमें बाई साइड की तरफ जाने को बता रहा है तो हम वहां पे क्या करेंगे, बाई साइड की तरफ जाएंगे। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे देख लीजिए, ये कैंडल है, ये हमारा रेजिस्टेंस लेवल है। क्या किया, ये कैंडल इस रेजिस्टेंस को ब्रेक किया और इसी कैंडल पे SUPER-TREND ने यहाँ पे हमें बाई साइड की तरफ जाने को बोला, तो इस कैंडल पे हम डेफिनेटली बाई साइड की तरफ जाएंगे। क्लियर है? फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे देख लीजिए, यहाँ पे हमारा सपोर्ट लेवल है, प्राइस आया है, सपोर्ट लेवल को रिस्पेक्ट किया, फिर ऊपर जाने लग गया। और अगर इसी लेवल के आसपास SUPERTREND अगर हमें बाई साइड की तरफ सिग्नल दे दे तो हम बाई साइड की तरफ जाएंगे, अदरवाइज हम बाई साइड की तरफ नहीं जाएंगे। यहाँ पे हमें बाई साइड की तरफ सिग्नल दिया है तो यहाँ पे भी हम बाई साइड की तरफ जाएंगे। क्यों? क्योंकि यहाँ पे एक रेजिस्टेंस लेवल है, इसको ब्रेक किया है, तो दोनों में से कोई एक कंडीशन को सेटिस्फाई करेगा तभी हम बाई साइड की तरफ जाएंगे, अदरवाइज बाई साइड की तरफ नहीं जाएंगे। उम्मीद करते हैं ये कॉन्सेप्ट क्लियर है। तो देख सकते हैं कितने आसान भाषा में आपको बता रहा हूँ और इतने आसान भाषा में बहुत कम जगह आपको ये चीज़ समझाया जाएगा। अब हमें सेल कहाँ पे करना, ऐसे ही अपोजिट अगर कोई रेसिस्टेंस लेवल है वहां से प्राइस अगर आपका वापस लौटना शुरू कर दिया और वहीं पे हमें SUPERTREND ने सेल सिग्नल दे दिया तो हम यहाँ पे सेल साइड की तरफ जाएंगे। और दूसरा कंडीशन है कि अगर कोई सपोर्ट लेवल है, कोई कैंडल उस सपोर्ट को ब्रेक करके नीचे आ गया और उसी टाइम SUPERTREND ने हमें सेल सिग्नल दे दिया तो हम सेल साइड की तरफ जाएंगे। जैसे यहाँ पे देखिए, इस कैंडल ने इस सपोर्ट लाइन को ब्रेक करके नीचे आया, इसी टाइम SUPERTREND ने सेल सिग्नल दिया तो यहाँ पे हम सेल साइड की तरफ जाएंगे। फॉर एग्जाम्पल ये रेजिस्टेंस लेवल है, इसको ब्रेक करके नीचे जा रहा है और अगर इसी टाइम SUPERTREND ने हमें सेल सिग्नल दे दिया तो हम सेल साइड की तरफ जाएंगे। यहाँ पे नहीं मिला है इसलिए हम नहीं जाएंगे, लेकिन अगर यहाँ पे SUPERTREND ने सेल सिग्नल देता है तो हम यहाँ पे सेल साइड की तरफ चले जाते हैं। तो आपको बाई कब करना है, कब सेल करना है, उम्मीद करते हैं ये क्लैरिटी के साथ समझ में आ गया होगा। अब आप लोग देखिए कि कैसे कौन सा ट्रेड हमें प्रॉफिट बना के देता है। अब यहाँ पे क्या किया, ये हमें बाई साइड की तरफ जाने को बोला है, ठीक है। अब इसके बाद क्या किया, ये जो रेजिस्टेंस लेवल था इसको ब्रेक करके प्राइस ऊपर निकल गया। वो कैंडल ब्रेक करे या फिर उसके नेक्स्ट कैंडल, उसके बाद हम काम नहीं करेंगे उस कैंडल पे या फिर उसके नेक्स्ट कैंडल पे ये एक्टिविटी होना चाहिए। उसका नेक्स्ट कैंडल ब्रेक किया, यहाँ पे हम ट्रेड करेंगे, प्राइस नीचे आके हमारे स्टॉप लॉस को हिट कर दिया तो ये ट्रेड हमें लॉस दिया। उसके बाद हमें कब काम करना, सपोर्ट रेजिस्टेंस करीब, सपोर्ट हमारा यहाँ पे रेजिस्टेंस लेवल यहाँ, इसके बीच में ये सिग्नल दिया है, इसको सिंपल हम क्या करेंगे, अवॉइड कर देंगे। यानी यहाँ पे जो हमारा लॉस था उस लॉस को हमने अवॉइड कर दिया। क्यों किया? क्योंकि हमें काम कब करना, सपोर्ट करीब या फिर रेसिस्टेंस के करीब। यहाँ पे हमने क्यों काम किया, क्योंकि इसने रेसिस्टेंस को ब्रेक करके एज अ सपोर्ट बना दिया है, तो इसलिए यहाँ पे हमने काम किया था। अब इस कैंडल पे भी हम बाई साइड की तरफ जाएंगे। क्यों जाएंगे? क्योंकि इसने भी जो रेजिस्टेंस लेवल है उसको ब्रेक किया है, तो that means to इस लेवल के आसपास लोएस्ट पॉइंट तो यहाँ पे काउंट नहीं करेंगे, इस कैंडल के एवरेज के आसपास बाई साइड की तरफ जाएंगे और ये ट्रेड भी हमें प्रॉफिट बना के देगा। अब यहाँ पे भी सेल साइड की तरफ क्यों जाएंगे, क्योंकि यहाँ पे एक सपोर्ट लेवल है उसको ब्रेक करके नीचे आया है, तो इसलिए यहाँ पे भी हम सेल साइड की तरफ जाएंगे और ये ट्रेड भी हमें प्रॉफिट देगा। इसका प्रॉफिट सारा कैलकुलेशंस करेंगे। सबसे पहले हम जो आपको बताएं कि कौन ट्रेड हमें प्रॉफिट देगा, कौन ट्रेड हमें लॉस देगा, वो हम देख लेंगे। और ये ट्रेड हमारा कॉस्ट टू कॉस्ट रहेगा। ये ट्रेड कॉस्ट टू कॉस्ट हमारा क्यों रहेगा, आपको देखने में तो लग रहा है कि यहाँ पे हम बाई करेंगे, प्राइस थोड़ा सा ऊपर जाके नीचे आके स्टॉप लॉस हिट करेगा, नहीं हिट करेगा। सारा कुछ मैं आपको एक्सप्लेन करूंगा विथ वैलिड रीजन, फिर आप भी बोलेंगे हाँ यहाँ पे सारा कुछ सही बताया गया। तो सबसे पहले अब लेवल्स टू लेवल्स बात करते हैं जिससे आपको समझने में आसानी हो, आप लेवल्स टू लेवल्स बात कर सकें और आपको समझने में आए और आपको कॉन्फिडेंस भी आए। ये कैंडल इसको ब्रेक करने का अटेम्प्ट किया, रेजिस्टेंस लेवल है, ब्रेक नहीं कर पाया। अल्टीमेटली ये कैंडल ब्रेक किया है तो हमारा इस लेवल पे बाई साइड की तरफ ट्रेड बनेगा और जो कैंडल ब्रेक किया उससे पहले का हमारा यहाँ पे स्टॉप लॉस होगा। तो ये स्टॉप लॉस को हिट कर दिया, यानी छोटा सा यहाँ पे हमें लॉस हुआ है। लॉस देखिएगा कितना छोटा छोटा हो रहा। उसके बाद इस ट्रेड को तो हमें अवॉइड ही करना है। ये ट्रेड यहाँ पे बाई सिग्नल दिया है तो इस कैंडल के बाद बाई साइड की तरफ होगा, अगला कैंडल ओपन यहाँ पे हुआ तो हम लोएस्ट पॉइंट पे नहीं रहे, हम इस पर्टिकुलर पॉइंट पे बाई साइड की तरफ जाएंगे। और ओवरऑल मार्केट काफ़ी ऊपर गया है और हम यहाँ पे चाहे या नहीं तो काफ़ी ऊपर हम प्रॉफिट आसानी से बुक कर सकते हैं, तो हम इतना ही लेते हैं, ये हमारा प्रॉफिट हो गया। तो प्रॉफिट वाला पार्ट देखिएगा, हम पॉइंट छोड़ रहे हैं, आपको साइज ही बता रहे हैं। यहाँ पे लॉस कितना हो रहा है, इतना छोटा सा, और प्रॉफिट हो रहा है इसका डबल या फिर ट्रिपल से भी ज़्यादा। हम पूरा मैक्सिमम प्रॉफिट नहीं ले रहे, हम उसमें से कुछ पार्ट छोड़ ही रहे हैं। अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे सेल सिग्नल दिया है तो हमारा जो सेल साइड की तरफ ट्रेड बनेगा, यहाँ पे, यहाँ पे हमारा स्टॉप लॉस बनेगा और ये पर्टिकुलर लेवल हमारा टारगेट बनेगा। तो देख सकते हैं यहाँ पे इसको हमारे टारगेट को हिट करते हैं, नहीं तो थोड़ा बहुत इस पर्टिकुलर पॉइंट पे भी अगर हम प्रॉफिट लेते हैं तो देख सकते हैं प्रॉफिट कितना ज़्यादा हो रहा है। अब हम आते हैं इस पर्टिकुलर एग्जाम्पल पे। इस एग्जाम्पल पे हमें कॉस्ट टू कॉस्ट क्यों मिल रहा है, यानी हमें यहाँ पे प्रॉफिट ना ही लॉस क्यों नहीं हो रहा, वो हमें समझने की ज़रूरत है। हम क्या कर रहे हैं, हम इस पर्टिकुलर कैंडल के बाद इस लेवल के आसपास हमारा बाइंग एवरेज बनेगा, यहाँ पे हम बाई साइड की तरफ जाएंगे। उसके बाद जैसे हमने बाई किया, हमने यहाँ पे क्या देखा कि मल्टीपल कैंडल है और उन सारे कैंडल में हमें ओपन इक्वल टू लो भी देखने को नहीं मिल रहा, जो कि ग्रीन कैंडल में देखने को मिल रहा है। देख सकते हैं मैक्सिमम हमें ओपन लो देखने को मिलता है। अब यहाँ पे सारा का सारा इनडिसाइसिव कैंडल है, एक दो नहीं, लगातार फोर हमें यहाँ पे इनडिसाइसिव कैंडल देखने को मिल रहा है, जो कि हमें इससे पहले कहीं और देखने को नहीं मिल रहा है। इस लेवल के आसपास देखने को मिल रहा है, तो यहाँ पे हमने ट्रेड क्लोज ही कर दिया। यहाँ पे भी देखिए लगातार तीन चार आपको इनडिसाइसिव कैंडल देखने को नहीं मिलेगा, लेकिन यहाँ पे हमें देखने को मिल रहा है। तो यहाँ पे हमें वैसे ही डाउट हो गया कि मार्केट में थोड़ा सा कंफ्यूजन है, मार्केट में डायरेक्शन क्लियर नहीं है। तो इसलिए यहाँ पे क्या करेंगे, हम इसी पर्टिकुलर लेवल पे मार्केट से क्या करेंगे, एग्जिट करेंगे। यानी यहाँ पे हम कॉस्ट टू कॉस्ट में एग्जिट करेंगे, या फिर अगर हम थोड़ा बहुत लेट भी करते हैं तो हमें यहाँ पे छोटा सा लॉस होगा। तो लॉस वाला पार्ट देख सकते हैं, लॉस होता भी तो इतना लॉस होगा, और यहाँ पे भी अगर हम लॉस कंसिडर कर लेते हैं तो देख सकते हैं छोटा सा इतना वाला पार्ट हमें लॉस हो रहा है, लेकिन प्रॉफिट जो हमें मिल रहा वो काफ़ी बिग बिग प्रॉफिट मिल रहा है। तो इस तरीके से हम क्या रहेंगे, हम ओवरऑल प्रॉफिट में रहेंगे। कब, जो मैंने स्ट्रेटजी बताया उस स्ट्रेटजी को अगर हम फॉलो करते हैं तो हम वर्स्ट केस में भी क्या रहेंगे, प्रॉफिट में रहेंगे। तो आपने यहाँ पे देखा कि वही SUPER TREND INDICATOR है जो कि हमें पहले एक्यूरेसी लेवल नहीं दे रहा था, लेकिन जब हमने मॉडिफिकेशंस किया तो यही हमें एक्यूरेसी लेवल प्रोवाइड कर रहा है। तो अब से आप भी इस तरह के मॉडिफिकेशन SUPERTREND में करके आप भी अपने ट्रेड को प्रॉफिटेबल बना सकते हैं। सो, इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।